जय हिंद। मैं विजयकांत सत्यज इस्तकबाल करता हूं आप सभी का SD Campus के इस मंच पर। साथियों, आप सभी को बहुत ही रुचि है इस विषय पर कि jawahar navodaya vidyalaya में क्या रहता है रूटीन, सुबह कितने बजे उठते हैं, फिर पीटी होती है कि नहीं होती है। कुछ आप लोगों को जानकारियां मिली भी होंगी, कुछ आप लोगों ने सर्च किया होगा, कुछ गूगल से, कुछ यूट्यूब से, अलग-अलग माध्यमों से थोड़ा-थोड़ा आपने देखा होगा, कुछ लोगों से सुना होगा, अरे वहां तो ऐसा रूटीन होता है, अरे तुम्हें पता है सुबह पांच बजे उठना पड़ता है, और पता ये होता, पता ये होता है। आप लोगों को बहुत सारी चीजें पता लगी होंगी। चलिए अब मैं आपको प्रामाणिक रूप में चीजें बताता हूं, ठीक है भाई, आधारभूत बातें बताता हूं कि क्या रूटीन रहता है। मैं खुद navodaya vidyalaya से पढ़ा हुआ हूं, तो अपने अनुभव के आधार पर बताऊंगा कि क्या रूटीन रहता है, ठीक है। आइए शुरू करते हैं भाई। सुबह हम उठते हैं पांच बजे। सुबह कितने बजे उठते हैं जी? पांच बजे उठते हैं। देखिए रूटीन में थोड़ा बहुत अंतर हर स्कूल में हो सकता है, जहां बहुत ठंड होगी, ठीक है भाई, जहां बहुत ठंड होगी, जैसे जम्मू कश्मीर है, जैसे हिमाचल प्रदेश है, तो वहां थोड़ा बहुत चेंज हो सकता है। मैं आपको एक ऐसा रूटीन बता रहा हूं कि जिससे आपको यह अनुमान लगे कि क्या-क्या होता है, ठीक है। बिल्कुल एग्जैक्ट मत मान के चलना कि यही होता है। मैं एक मतलब निन्यानवे परसेंट या पचानवे परसेंट कह लीजिए, ये यही चीजें होती हैं। एक ऐसा रूटीन आपको बता रहा हूं, हमारे टाइम पर navodaya vidyalaya में कैसा रूटीन था वो आपको बताने जा रहा हूं, ठीक है। सुबह पांच बजे उठते हैं भाई। सुबह कितने बजे उठते हैं? पांच बजे भाई उठते हैं, ठीक है ना। पांच बजे सुबह आप उठोगे, get up early in the morning, सुबह पांच बजे। ये है भाई पांच ए एम, पांच ए एम। लेकिन पांच बजे उठ के फिर फ्रेश फ्रेश होके ब्रश व्रश करके साढ़े पांच बजे आपको पहुंच जाना होता है ग्राउंड में। साढ़े पांच बजे कहां पहुंचना होता है जी? ग्राउंड में। किस चीज के लिए? तो भाई इस समय पर होती है पीटी, एक्सरसाइज होती है, ठीक है ना। पीटी कह लीजिए, एक्सरसाइज कह लीजिए, भाई ये होती है इस समय एक्सरसाइज होती है, ठीक, साढ़े पांच बजे। तो हमारा क्या एक्सपीरियंस था, हम क्या करते थे भाई, पांच बजे सुबह गार्ड उठाने तो आ जाता था, जो गार्ड अंकल थे वो सुबह पांच बजे उठाने आ जाते थे। भाई सुबह सुबह की नींद बड़ी प्यारी होती है, होती है कि नहीं होती है, सच सच बताओ। तो फिर हम उठ-, उठते थे एग्जैक्ट साढ़े पांच बजे, नींद खुली, बस ऐसे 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 करके पहुंच गए भाई ग्राउंड में, ठीक है। ग्राउंड में पहुंच गए, आधी नींद में तो हम जॉगिंग कर रहे होते थे, उसके बाद धीरे धीरे नींद खुल जाती थी, उसके बाद बढ़िया से पीटी वीटी करके एक्सरसाइज कर, इतनी बात है कि बॉडी फिट रहती है भाई। सुबह उठने का रूटीन बहुत शानदार बना रहता है, ठीक है ना। फिर आप करीब करीब सवा छह बजे तक ये एक्सरसाइज, सवा छह साढ़े छह तक ये एक्सरसाइज चलती है। अब साढ़े छह से लेके साढ़े छः ए एम से लेकर करीब करीब साढ़े सात ए एम तक का आपको टाइम मिलता है कि भाई आप नहाएंगे, ठीक है ना। बाकी सुबह की आपको लेमन टी भी इस टाइम पे मिलेगी। क्या क्या चीजें होंगी भाई, लेमन टी मिलती है, हमारे टाइम पे तो मिलती थी भाई, लेमन टी मिलेगी, ठीक है भाई, लेमन टी मिलेगी, या कभी-कभी वैसी वाली टी भी आती है, यानी कि दूध वाली चाय भी मिलती है। नॉर्मली लेमन टी आती है भाई, लेमन टी मिलेगी। इस समय आप फिर नहाएंगे, रेडी वेडी होंगे, फिर साढ़े सात बजे के आसपास आपका स्कूल स्टार्ट हो जाता है। साढ़े सात बजे। अब स्कूल कैसे स्टार्ट होता है, आप कहेंगे सर हम तो स्कूल में ही रहते हैं। दरअसल आप जब रहते हो तो भाई हॉस्टल में रहते हैं। दो चीजें, एक है भाई हमारा हॉस्टल और एक होते हैं एकेडमिक्स, एक होते हैं साथी एकेडमिक्स, ठीक है ना। हॉस्टल में आप रहेंगे, फिर आप कहाँ आ जाएंगे, एकेडमिक्स में आ जाएंगे साढ़े सात बजे, फिर आपकी क्लासेस स्टार्ट होंगी। दो चीजें होती हैं यहाँ पर, एक तो ये रहता है कि साढ़े सात बजे स्कूल स्टार्ट हो जाएगा, मतलब कि आपकी क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी, फिर आपका एक पीरियड या फिर दो पीरियड हो जाएगा, ठीक है ना, पैंतालीस पैंतालीस मिनट के या फिर ऐसा कुछ कि आधे आधे घंटे के आपके दो पीरियड हो जाएंगे। फिर साढ़े आठ बजे, साढ़े आठ बजे क्या होगा जी, आपका ब्रेकफास्ट होगा। साढ़े आठ बजे आपका ब्रेकफास्ट होगा। एक तरीका तो ये चलता है, सीजन पर थोड़ा थोड़ा सा अलग हो जाता है, यानी कि जब ठंडियों के दिन चलेंगे तो थोड़ा सा रूटीन अलग रहता है, गर्मियों में थोड़ा सा रूटीन अलग रहता है। तो कभी-कभी ये होता है कि साढ़े सात की जगह आठ बजे पहली क्लास लगेगी, लेकिन उससे पहले नाश्ता हो जाएगा। लेकिन यहाँ क्या है, साढ़े आठ बजे भाई नाश्ता कर रहे हैं आप, साढ़े आठ बजे आप क्या करेंगे जी, नाश्ता करेंगे। नाश्ते के बाद आपकी फिर असेंबली होगी, प्रेयर वगैरह होती है, ठीक है, आप सब असेंबल होंगे, प्रेयर होगी और नौ बजे से आपकी क्लासेस चल जाएंगे। फिर नौ ए एम से आपकी क्लासेस फिर से चल जाएंगी। अब नौ ए एम से करीब करीब ये मान के चलिए साढ़े ग्यारह बजे तक क्लास चलेंगी। साढ़े ग्यारह बजे होता है इंटरवल, जो कि अभी भी आपके स्कूल में होता ही होगा। अब इंटरवल के टाइम पर जब इंटरवल होगा तो आपको जो सीजनल फ्रूट है वो दिया जाएगा, जैसे सेब है, ठीक है, जैसे आम है, या फिर अलग-अलग जो सीजनल फ्रूट है वो दिए जाते हैं। और केला तो सदाबहार है भाई, वो तो हर सीजन में होता है, तो कोई सीजनल फ्रूट अगर उस समय में नहीं चलता होगा तो केला तो मिलेगा ही मिलेगा आपको भाई। फ्रूट इस टाइम पर दिया जाएगा, या फिर कभी-कभी फ्रूट चाट भी दिया जाता है कि अलग-अलग फ्रूट्स मिक्स करके भाई फ्रूट चाट बना के दे दिया। कुछ ऐसी चीजें ये इंटरवल टाइम में चलती हैं। करीब आधे घंटे का ये इंटरवल हो गया, ये इंटरवल हुआ भाई, ठीक है ना, साढ़े ग्यारह के आसपास ये मान लीजिए। अब साढ़े ग्यारह के बाद से करीब करीब डेढ़ बजे तक और फिर ये क्लासेस चलेंगे। पंद्रह मिनट का इंटरवल होगा, बहुत बड़ा इंटरवल नहीं होगा कि भाई फिर आधे घंटे का इतना या फिर बड़ा इंटरवल हो रहा नहीं, पंद्रह मिनट के आसपास का इंटरवल, आपने फ्रूट व्रूट खा लिया, उसके बाद से आपकी क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी, ठीक है ना। डेढ़ बजे तक आपकी क्लासेस स्टार्ट रहती हैं, या कई कई बार ये मान लीजिए कि एक चालीस के आसपास तक, एक पैंतालीस तक आपकी क्लासेस रहेंगे। फिर आप जाएंगे अपने हॉस्टल में। फिर आप कहाँ पहुंचे जी, हॉस्टल में पहुंचे, और ये मान लीजिए लगभग लगभग दो बजे, भाई सारे स्कूल का रूटीन थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है ना, इसीलिए बिल्कुल स्टिक मत रहना। मैं एक आपको ऐसा रूटीन बता रहा हूं जिससे आपको चीजें क्लियर रहें कि ऐसा ऐसा होता है। दो बजे के आसपास आप पहुंचेंगे लंच में। आप पहुंचे जी लंच में। अच्छा, लंच से पहले भाई यहाँ ब्रेकफास्ट था साढ़े सात बजे। यहाँ देखिएगा साढ़े आठ बजे मैंने आपको ब्रेकफास्ट बताया, तो ब्रेकफास्ट में क्या क्या मिलता है ये बता देता हूँ। ब्रेकफास्ट में भाई किसी दिन आपको दलिया मिलेगा, किसी दिन आपको सूजी मिलेगी, किसी दिन आपको आलू के पराठे मिलेंगे, किसी दिन आपको प्लेन पराठे मिलेंगे, किसी दिन आपको पूड़ी मिलेंगी, कभी-कभी पास्ता वगैरह भी मिल रहा होता है। एक रूटीन बना होता है सब हॉस्टल्स का अलग-अलग, ठीक है। तो ये चीज़ें हमें, मैंने जो चीज़ें बताई ये हमारे हॉस्टल में चलती थी। किसी दिन सूजी मिलती थी और दलिया भी मिलता था और आलू पूड़ी मिलती थी संडे को। इसी तरीके से मंगलवार को, एग्जैक्ट ध्यान है मुझे, मंगलवार को मिलते थे भाई आलू के पराठे। अलग अलग रूटीन ऐसा बना हुआ था। ब्रेड पकोड़े भी किसी दिन मिलते थे, सैंडविच मिलता है। तो ये सारी चीजें ये नाश्ते में होता है। कभी कभी पोहा मिलता है। तो ये रूटीन बना होता है भाई नाश्ते का। और दिन में क्या होगा, तो दिन में भाई दाल है, चावल है, रोटी है, सब्जी है, सलाद है, ये सारी चीजें होती है। और वीक में कभी कभी स्पेशल डिश भी होती है, जैसे किसी दिन खीर बनेगी, ठीक है। और जैसे हमारे यहाँ तो एक दिन, किसी एक दिन ऐसा था छोले भटूरे भी बनते थे, वो सातों सात साल तक नहीं बने थे। बीच में कभी-कभी ऐसा हुआ था कि कोई प्रिंसिपल चेंज हुए थे तो उन्होंने दिन के लंच में वीक में एक बार ये करवा दिया था कि भाई छोले भटूरे खाए जाएंगे, तो ऐसा भी था, ठीक है। और दो बजे ये हो गया भाई आपका लंच। अब दो बजे के बाद ढाई बजे या दो पैंतालीस तक आस, के आसपास तक आप मान लीजिए कि भाई ये आपका चला लंच। उसके बाद आप पहुंच गए हॉस्टल में। अब यहां से दो चीजें स्टार्ट हो जाती हैं, या तो ये कि आप हॉस्टल में ही रह के भाई यहां पर सिस्टा टाइम आपका चलेगा, सिस्टा पहले इसे समझिए, सिस्टा यानी कि आप थोड़ी देर रेस्ट करेंगे खाना खाने के बाद। खाना खाने के बाद आपने क्या किया जी, रेस्ट कर लिया, ठीक है ना। इसके बाद आप पहुंच गए रेमेडियल क्लासेस के लिए। रेमेडियल क्लासेस दो तरीके से होती हैं, या तो वो हॉस्टल में ही रह के आप पढ़ाई कर रहे होंगे कि भाई यहाँ मान लीजिए कि साढ़े तीन तक आपका ये सिस्टा चला, साढ़े तीन तक आप आराम करेंगे, साढ़े तीन पीएम तक। साढ़े तीन पीएम के बाद साढ़े चार तक आपको पढ़ना होगा। या तो आपको एकेडमिक्स में बुला लिया जाएगा, यानी कि भाई आप स्कूल में चले जाएंगे एकेडमिक्स में, वहां पर जाके एक घंटा पढ़ेंगे। स्कूल की ड्रेस नहीं पहननी है उस टाइम में आपने, हाउस ड्रेस एक होती है, जैसे आप ग्रीन हाउस से हैं, ठीक है ना, अलग अलग नाम मिले होते हैं हाउस को, तो टी शर्ट्स की मैं बात कर रहा हूँ। ग्रीन हाउस से हैं तो आप ग्रीन टी शर्ट में जाएंगे, ब्लू हाउस से हैं तो आप ब्लू ड्रेस में जाएंगे, ब्लू टी शर्ट होगी, बाकी लोअर मिली होती है स्कूल की, जो जो ड्रेस होती है उसमें वो हॉस्टल की ड्रेस होगी भाई, उसमें आप चले जाएंगे। या तो क्या होगा कि एकेडमिक्स में जाएंगे, या फिर उस एक घंटे के लिए आप <coughs> हॉस्टल में ही बैठ के पढ़ाई कर रहे होते हैं, ठीक है, दो चीजें। इसके बाद साढ़े चार के आसपास, साढ़े चार के आसपास ये मान लीजिए कि भाई गेम्स टाइम होता है। अब इस गेम्स टाइम में क्या होता था, मैं अपने एक्सपीरियंस के आधार पर सारी चीजें बता रहा हूँ भाई। साढ़े चार बजे मिलती थी भाई चाय हमें, तो हमें मिलती थी चाय, मैं चाय नहीं पीता था तो ठीक है भाई, चाय के साथ में मिलते थे बिस्किट, तो मैं केवल बिस्किट बिस्किट खा रहा होता था। और चाय अगर आपका मन हो तो पीजिए, चाय का मन नहीं हो तो नहीं पीजिए भाई। बहुत सारे लोग हैं जिन्हें चाय नहीं पीनी है तो फिर वो न पी न पिए भाई, कोई दिक्कत नहीं। तो मैं केवल बिस्किट खा रहा होता था, ठीक है। हम्म, तो ये साढ़े चार बजे ये होगा। इसके बाद से लगभग लगभग साढ़े छह बजे तक या फिर कहीं कहीं किसी किसी हॉस्टल में छह बजे तक गेम्स टाइम चला करता था। गेम्स टाइम, गेम्स टाइम के बाद एक और गैदरिंग होगी, सारे बच्चों की काउंटिंग होगी कि भाई सारे बच्चे हैं कि नहीं है, ये सारी चीजें, फिर गैदरिंग होगी, ठीक है ना। फिर आप आ जाएंगे, ये समझिए कि 6:45 के आसपास तक आप पहुंच जाएंगे अपने हॉस्टल में। कितने बजे तक? 6:45 तक आप अपने हॉस्टल में पहुंच जाएंगे। हॉस्टल में पहुंचे, इसके बाद करीब 8 बजे तक या साढ़े आठ बजे तक आप हॉस्टल में बैठ के ही अपनी पढ़ाई करेंगे। जो आपको होमवर्क मिला है उसे आप पूरा करेंगे। होमवर्क आपने पूरा किया, ठीक है ना। होमवर्क पूरा करने के बाद साढ़े आठ के आसपास तक आप वो कर लेंगे। साढ़े आठ बजे आप पहुंच गए लंच करने, साढ़े आठ बजे या फिर कुछ कुछ जगह 8 बजे भी होगा भाई। 8 बजे मान लीजिए या फिर साढ़े आठ बजे मान लीजिए, ये है भाई डिनर, लंच नहीं डिनर, रात का खाना भाई डिनर। डिनर में पहुंच गए, डिनर में भी वही दाल चावल रोटी सब्जी, और कभी-कभी जो नॉन वेजिटेरियंस हैं वीक में एक दिन नॉन वेज भी मिलता है, अंडा वगैरह ये सारी चीजें मिलती हैं, वीक में एक दिन मिल रहा होता है, ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं। और जो वेजिटेरियंस हैं उनको ऐसी कोई दिक्कत नहीं है भाई, उनके लिए शाही पनीर बनेगा, ठीक है ना, या मटर पनीर बनेगा, ये सारी चीजें बन रही होती हैं। तो ये 8 बजे, उसके बाद करीब करीब अगर 8 बजे डिनर स्टार्ट हुआ तो 8:45 तक चल जाएगा, साढ़े आठ पर स्टार्ट हुआ तो सवा नौ के आसपास तक चलेगा। उसके बाद 10 बजे के आसपास हमारे यहाँ टाइम था भाई कि अब आप सभी को सो जाना है। 10 बजे सोएंगे भाई, उससे पहले नहीं सोएंगे। 10 बजे फिर आप सो जाएंगे और सुबह फिर वही 5 बजे उठ जाना। ये रहता है पूरा रूटीन, ठीक है। मैं, मैंने जो आपको रूटीन बताया है वो एक ऐसा रूटीन बताया जो नॉर्मली सारे navodaya में चल रहा होता है। बाकी सीजन के हिसाब से और सिटी के हिसाब से कि भाई आप कौन से राज्य में हैं, इस आधार पर भी थोड़ा-थोड़ा परिवर्तन हो सकता है, ठीक है। वीडियो कैसी लगी ये जरूर बताइएगा, और भाई जेएनवी के सपने को साकार करने के लिए मेहनत करते रहिए। कहिए कि दरिया तेरी खैर नहीं बूंदों ने बगावत कर ली है, नादान न समझ बुज़दिल इनको लहरों ने बगावत कर ली है, हम परवाने हैं मौत समा मरने का किसको खौफ यहाँ, रे तलवार तुझे झुकना होगा गर्दन ने बगावत कर ली है। तो इसी बगावती तेवर के साथ मेहनत करते रहिए और पहुंचिए जेएनवी में। पढ़ते रहिए, खुश रहिए, मस्त रहिए। धन्यवाद।